ज्ञानपुर के बाहुबली विधायक विजय मिश्र को भदोही पुलिस ने सीजेएम कोर्ट में पेश किया, जहां से सीजेएम ने 14 दिनों की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। बाहुबली विधायक को प्रयागराज के नैनी जेल भेजा गया। इससे पहले गोपीगंज सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में विधायक का कोरोना का टेस्ट हुआ। भदोही आने के दौरान विजय मिश्र के समर्थकों ने भदोही जिले से लगी ऊंज सीमा पर ही उनको रोक दिया गया था। तो एनकाउंटर के डर से समर्थकों को जुटाया गया था और अब चूंकि जेल में है, 14 दिनों की न्यायिक हिरासत में बाहुबली विजय मिश्रा को भेजा गया है। और इस खबर पर हमारे संवाददाता नीतीश पांडे और ज्यादा जानकारियों के साथ जुड़ गए। नीतीश, किस तरह की कार्रवाई अब आगे चल रही है तो आप बताइए, ये पूरा पूरा घटनाक्रम समझाते हुए। दूसरा, क्योंकि विजय मिश्र के समर्थकों की भीड़ हमने कल भी देखी, तो उस काफिले के साथ जहां पुलिस लेकर आ रही थी और इनके समर्थक कैसे जुट गए थे वो देखा था, तो इनके समर्थक जेल के इर्द गिर्द कुछ उदंडता ना करें, उत्पात ना मचाएं, कुछ अप्रिय घटना ना घट जो है करें, तो उसके लिए क्या बंदोबस्त वहां पर है, जिस जेल में है क्या विशेष सुरक्षा के इंतजाम वहां पर है?
एक तरह से यूं कहें तो इस पूरे मामले पर कहीं ना कहीं स्वयं का राजनीतिक लाभ लेते नजर आए। इस पूरे मामले में एक तरफ माफिया, दूसरे तरफ कहीं ना कहीं विजय मिश्रा की दबंगई और तीसरे तरफ उनका ब्राह्मण होना और ब्राह्मण चेहरे के तौर पे सामने आना इस बात का संकेत है कि निश्चित तौर पे मौके का फायदा विजय मिश्रा ने उठाया है। जिस तरह से पूर्वांचल में एक बड़े ब्राह्मण बाहुबली की इनकी छवि है और जिस तरह से तिहत्तर मुकदमे, हालांकि उनके परिवारजन उन मुकदमों में बरी होने की बात कर रहे हैं, लेकिन विजय मिश्रा कोई ऐसे आदमी नहीं है कि जिन्हें संत कहा जाए। उनका उनकी छवि ब्राह्मण और बाहुबली की है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता। और जिस तरह से उनको लाया जा रहा था कानपुर की घटना के बाद, जिस तरह से अपराध और अपराधियों में दहशत है पुलिस और प्रशासन सरकार की, उस उसको ध्यान में रखते हुए अपने हत्या की आशंका जताई और खुद उनकी बेटी ने यह बयान दिया कि कहीं गाड़ी न पलट जाए, जिसके बाद सैकड़ों की संख्या में, कहे कि एक बड़ी संख्या, बड़ा काफिला जो है उनके समर्थकों का वहां से चला और आते आते अगर बात करें तो भदोही के बॉर्डर पर उनको रोक दिया गया। लेकिन उसके बाद का अगर हाल बताएं तो जो आरोप लगे इस पूरे मामले में, जो आरोप लगे, पहले विजय मिश्रा की पेशी होती है, पेशी के बाद उनकी बेटी बाहर आती हैं और बाहर आकर ये बयान देती हैं कि विजय मिश्रा पेशी के दौरान उनकी तबीयत खराब हुई विजय मिश्रा की, और उसके बाद एसपी भदोही पर उन्होंने गंभीर आरोप लगाए। उन्होंने आरोप लगाए कि इस पूरे मामले में उनके रिश्तेदार के साथ मिलकर एसपी भदोही साजिश रच रहे हैं, जिसको एसपी भदोही ने साफ तौर पे नकारा और कहा कि मैं उन पर कार्रवाई कर रहा हूं, जिसकी वजह से मेरे ऊपर ये आरोप लगाए जा रहे हैं। तो निश्चित तौर पर पुलिस और विधायक समर्थकों में खींचतान की स्थिति है। शहर में कहीं ना कहीं सुरक्षा के माहौल को प्रभाव प्रभाव पड़ सकता है सुरक्षा के माहौल पर, लिहाजा सुरक्षा बलों की तैनाती है, पुलिस बलों की तैनाती है। विधायक को, जो बाहुबली विधायक है, उनको नैनी जेल ट्रांसफर किया गया।
ठीक है, यानी कि सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम है।
लेकिन इसमें सबसे बड़ा सवाल यह है कि जिस तरह।
नीतीश, आपका इस तमाम जानकारी के लिए धन्यवाद। तो जेल में इस वक्त बंद है, जेल के इर्द गिर्द और साथ साथ शहर में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं।